Louis Marandi को जेएमएम ने कहां से दिया टिकट? सीता सोरेन वाली सीट पर अब मुकाबला होगा दिलचस्प, जिसका इंतजार झारखंड की सियासत में हर किसी को था। आखिरकार वो घड़ी आ ही गई। सबकी नजरें इस बात पर थीं कि आखिर Jharkhand Mukti Morcha Louis Marandi को कहां से चुनाव के मैदान में उतारने जा रहा है। अब इस सवाल का जवाब मिल गया है। पूर्व मंत्री Louis Marandi को झामुमो ने टिकट दे दिया है। Louis Marandi को झामुमो ने जामा से टिकट दिया है, यानी Louis Marandi झामुमो की टिकट पर जामा से चुनाव लड़ने जा रही हैं। वो बीजेपी के सुरेश मुर्मू को टक्कर देंगी, क्योंकि बीजेपी ने सुरेश पर विश्वास जताया है। जामा को Jharkhand Mukti Morcha का गढ़ कहा जाता है। इसकी बड़ी वजह भी है। यहाँ से जेएमएम सुप्रीमो शिबू सोरेन और उनके बेटे दुर्गा सोरेन विधायक रह चुके हैं। पिछले तीन विधानसभा चुनावों से शिबू सोरेन की बड़ी बहू सीता सोरेन यहाँ से विधायक चुनी गई। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही Louis Marandi बीजेपी छोड़कर झामुमो में शामिल हुई हैं। तमाम और जानकारियों के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हैं itpnews.